दोस्तों, जब हम YouTube पर कोई वीडियो देखते हैं तो उसका सिर्फ हम 30% भाग ही देख पाते हैं, क्योंकि 50% भाग जो होता है सिर्फ वो हमें सुनाई देता है। सुनाई देने का मतलब आपकी ऑडियो इतनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, जितनी ज़्यादा अच्छी होगी, जितनी ज़्यादा क्रिस्पी होगी, जितना अच्छा आप प्रेजेंट कर सकते हैं अपनी ऑडियो को एडिट के बाद में, वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है। वो आप लोगों के लिए अटेंशन का काम करता है। तो लोगों के लिए अगर आप लोग अटेंशन बनना चाहते हैं, लोगों के लिए अपनी वीडियो को आप अटेंशन में लाना चाहते हैं, लोग आप चाहते हैं कि लोग आपकी वीडियो को बार-बार देखें, तो दोस्तों आपको वीडियो क्वालिटी के साथ-साथ ऑडियो क्वालिटी पर भी ध्यान देना होगा। आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि किस तरह से हमें अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करना है और किस तरह से हम अपनी ऑडियो को एडिट करेंगे कंप्यूटर में या लैपटॉप के अंदर। मोबाइल एप्लीकेशन से किस तरह से एडिट करते हैं, किस तरह से रिकॉर्ड करते हैं, बहुत जल्द इसके बाद में वो वीडियो आने वाली है। तो फिलहाल करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Tech Saho. तो दोस्तों, आप लोगों ने सुना ही होगा इंट्रोडक्शन के अंदर मैंने आपसे क्या कहा। मैंने आपसे कहा है कि हम आज ऑडियो के ऊपर बात करने वाले हैं। ऑडियो जितनी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी उतना ज्यादा आपके लिए, बहुत ज्यादा आपके लिए बेनिफिट हो जाएगा, क्योंकि जितना अटेंशन वीडियो देखने का होता है उससे ज्यादा अटेंशन मिलता है हमें ऑडियो का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, आपको रिकॉर्डिंग किस तरह से करनी है। बहुत सिंपल सा फंडा है दोस्तों। सबसे पहले आपको एक ऐसा प्लेस ढूंढ लेना है जहां पर बिल्कुल भी शोर शराबा ना हो, पहली बात। दूसरी बात, आपको ऐसी जगह चूज करनी है जहां पर बार-बार कोई इंसान बीच में ना आए, जिससे आपकी रेगुलरिटी, जिससे आपका बोलने का फ्लो टूटे ना बार-बार बीच में। आप रिकॉर्डिंग कहीं पर भी कर सकते हैं, प्रोफेशनली डेस्कटॉप पे भी कर सकते हैं, महंगे माइक के साथ भी कर सकते हैं। और सबसे आसान तरीका अगर मैं आप लोगों को बताऊं, जैसे कि मैं करता हूं, मैं बहुत ही सस्ते बजट में ये सारा सिस्टम लगाया हुआ है मेरा, या आप फिर मेरी तरह भी कर सकते हैं। मैं कोई प्रोफेशनल माइक पर इस वक्त नहीं रिकॉर्ड कर रहा हूं, ये सिर्फ एडिटिंग का कमाल है। और अभी जो आप ये माइक देख रहे हैं मेरे गले के पास, ये माइक बोया का M1 है, जो कि मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही इसका रिव्यू किया था। आई बटन में आप जाकर के वीडियो को देख सकते हैं, शायद यहाँ या यहाँ पर मिल जाएगा आप लोगों को। तो चलिए मूव करते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। तो दोस्तों, हम लोग आ गए हैं अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और अब देखते हैं हमें क्या-क्या प्रोसेस इसके अंदर करना है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ने वाली है जिसका नाम है audacity. मुझे नहीं पता कि audacity ये फ्री क्यों है, इतना काम का सॉफ्टवेयर अभी तक फ्री है और ये कई सालों से मैं खुद, आ, इस्तेमाल कर रहा हूँ। मुझे तकरीबन ये इस्तेमाल करते हुए 7 साल के आसपास हो गए। मैं 2014 के आसपास से मैं इसको रिकॉर्डिंग पर्पस के लिए मैं इसको, आ, इस्तेमाल में ले रहा हूँ। और ये देखिए, ये हमारा audacity यहाँ पर है और ये हमने ओपन कर लिया। अगर आप लोगों को नहीं पता कि ये कहाँ से डाउनलोड होगा तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। एक सेकंड, यहाँ सबसे पहले आप लोग क्रोम खोलेंगे और क्रोम खोलने के बाद आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आप लिखेंगे audacity, तो audacity download for PC, यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद जो फर्स्ट लिंक आएगा आपका सबसे पहला देख लीजिए ये है, और इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा प्रोसेस लेगा। प्रोसेस करने के बाद ये देखिए आपको जिस भी बिट का आपको डाउनलोड करना है यहाँ से कर सकते हैं आप लोग। दोस्तों आपको अपनी विंडो के बिट के बारे में पता होगा तो उसके हिसाब से आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो सिंपली आपको यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक कर देना और क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड हो जाएगा। खैर मैं आप लोगों को डाउनलोड नहीं करके दिखा रहा, और डाउनलोड करने के बाद बहुत ही सिंपल सा एक प्रोसेस है इंस्टॉलेशन का। तो दोस्तों मैंने पहले से ही एक रिकॉर्डिंग आप लोगों को दिखाने के लिए रख रखी थी, तो मैंने थोड़ी देर पहले अभी की थी। मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, audacity जो है सिर्फ और सिर्फ MP3 को ही सपोर्ट करता है। तो आपकी फाइल जो है, जो ऑडियो है वो MP3 में होनी चाहिए। अगर MP3 में नहीं है तो उसे आप कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत सारे तरह तरह के सॉफ्टवेयर अवेलेबल है मार्केट में। तो मैं सिंपली क्या करूंगा, इसमें ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा, इसे उठाऊंगा यहाँ से और इसमें मैं लाकर छोड़ दूंगा। छोड़ने के बाद ये मेरे पास कुछ सिंबल आ गए हैं और इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखाई देता है। बहुत कुछ ज़्यादा आपको जानने की इसके बारे में ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोगों को यूट्यूब वीडियो के लिए अपनी वॉइस को एडिट करना है तो आपको ज़्यादा कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे इफेक्ट्स होते हैं इसके अंदर, लेकिन आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। करना क्या है, मैं सिंपली आपको कुछ चंद बातें बता देता हूँ। वही सेटिंग आपको अपनी ऑडियो के लिए इस्तेमाल में करनी है। That's it, खत्म। तो अब हमें करना क्या है कि देखिए सबसे पहले हम ये सुन के देख लेते हैं आखिर इसमें है क्या। ये मैंने जानबूझकर कुछ पार्ट आपके लिए छोड़ा था इसके अंदर, ताकि हो सकता है आप लोगों के साथ भी ऐसी गलतियां होती हों तो उसको आप किस तरह से करेक्ट कर सकते हैं।
हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Tech Saho. दोस्तों इसमें हम दोस्तों इस ऑडियो में हम चेक करने वाले हैं कि इफेक्ट के बाद आखिर ऑडियो हमारी किस तरह से लगती है।
ठीक, तो ये हमारी कुल मिलाकर ऑडियो है। अब सैंपल के तौर पर हम मान लेते हैं कि ये आपकी ऑडियो है और इस तरह से आप भी गलती करते होंगे तो आपको करना क्या है, सिंपली सबसे पहले देखिए यहाँ पर ये आपको मिल जाते हैं टूल बार। ये आप जो ऊपर देख रहे हैं ये मिल जाता है आपको टूल। उसके बाद यहाँ आपको मिल जाता है रिकॉर्डिंग रेड कलर में, यहाँ मिल जाता है आपको नेक्स्ट करने का, ये बैकवर्ड करने का, ये प्ले, ये पॉज, और यहाँ पर नीचे कुछ वॉल्यूम आपको नॉब्स दे रखे हैं। बस इसमें और ज्यादा आपको कुछ करना नहीं है। तो सिंपली करना क्या है, देखिए ये जो वेव्स आप देख रहे हैं, जो ये व्हाइट है, जो अभी जो हम ये व्हाइट कर रहे हैं, आपको करना क्या है, सिंपली से पकड़ना है अपने माउस से, और माउस से सिंपली पकड़ने के बाद आपको इसे जितना आप लंबा इसे खींच सकते हैं तो वो सेलेक्ट हो जाएगा, आपका एरिया व्हाइट कलर में हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, देखिए ऊपर आपको ये जूम का टूल मिल जाता है। जैसे आपको बहुत बारीकी का काम करना है, बहुत छोटी सी एक वॉइस को आपको काटना है, तो यहाँ से आप जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसे सेंटर पर रखता हूँ। अब इसके बाद हमें करना क्या है, सबसे पहले आपको वेस्ट पार्ट डिलीट कर देना है। तो जो हमारा वेस्ट पार्ट है वो हमारा कहां से है कहां तक है, ये देखिए।
तो मैंने यहां से बोलना शुरू किया, देखिए ठीक, इससे पहले का पार्ट मुझे बिल्कुल नहीं रखना है तो मैं इसे सेलेक्ट करूंगा।
हेलो दोस्त,
सेलेक्ट करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन है इसे काटने के लिए। एक तो है कीबोर्ड के साथ आप इसे काट सकते हैं। कीबोर्ड का मतलब आप बैक स्पेस दबाएं या डिलीट दबा दीजिए तो ये ऑटोमेटिकली कट जाएगा, ये कट गया। तो दूसरा तरीका क्या है दोस्तों, दूसरा तरीका यह है कि जितना पार्ट आपने सेलेक्ट किया है उस पार्ट के ऊपर अपना कर्सर लेकर जाइए, माउस लेकर जाइए और उस पर करेंगे हम राइट क्लिक। और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आता है कट, इसे कट कर देंगे और ये आपका कट जाएगा। तो फाइनली हम जो है कीबोर्ड के सहारे से, मैं कीबोर्ड के जरिए से इसे जल्दी जल्दी कर लेता हूँ, ये कर लिया मैंने। अब इसके बाद हमने जो एक्स्ट्रा पार्ट थे हमने मान लेते हैं हमने सारे काट दिए। अब काटने के बाद हमारे पास ये फ्रेश ऑडियो बचती है। अब इसमें सबसे पहला हमारा काम क्या होता है, नॉइस रिडक्शन का। हमें सबसे पहले इसमें से नॉइस को कैंसिल करना है। तो देखिए सुन लेते हैं, मैं इतना पार्ट आपको सुनाता हूं, ये जानबूझकर मैंने छोड़ा था आपको दिखाने के लिए। आप देख रहे होंगे बैकग्राउंड में गुं की साउंड आ रही है, प्लस मेरे सांस की साउंड आ रही है। तो इसको दूर करने के लिए आपको करना क्या है, जिस एरिया में आप लोगों का साइलेंस है बिल्कुल इस ऑडियो के अंदर, उसे हम क्या कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है इफेक्ट के अंदर। इफेक्ट में जाने के बाद आपको जाना है, देखिए मैं आपको एक बात और बता देता हूं, ये मेरा जो वर्जन है ये बिल्कुल अभी 2023 का वर्जन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर 342, और इससे पहले के जितने वर्जन थे उसमें दोस्तों ये सारा का सारा ओपन होकर आते थे, लेकिन इस बार जो है इन्होंने जो है थोड़ा सा इस करेक्शन कर दिया है इसके अंदर। अब ये इन्होंने, इसके अंदर इसमें इन्होंने एक सेपरेट फोल्डर बना दिया है, उसके हिसाब से ही हम इसमें चेक करते हैं। तो हमें सबसे पहले कहाँ जाना है, देखिए आपको ये मिल जाएगा चौथे नंबर या पांचवें नंबर पर नॉइस रिमूव एंड रिपेयर। तो यहाँ पर आप क्लिक करना नहीं है, आपको सिर्फ यहाँ पर अपना कर्सर ले जाएंगे तो ऑटोमेटिकली देखिए अपने आप खुलते चले जाते हैं। ठीक, उसके बाद यहाँ जाना है हमें सबसे नीचे से सेकंड, यानी कि सेकंड लास्ट नॉइस रिडक्शन। यहां पर जाने के बाद आपको क्लिक कर देना है सिंपल। अब ये आ गया। अब इसमें डरने की बिल्कुल कोई बात नहीं है, आपको कुछ नहीं करना है, गेट नॉइस प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है, खत्म। ठीक, उसके बाद आपको यहां पे कहीं पर भी इस पूरी पट्टी पर यहां पर क्लिक कर देंगे, या अगर आपको इतना भी नहीं करना है तो आप सिंपली क्या करेंगे, कंट्रोल ए कर देंगे तो भी ये सिलेक्ट हो जाएगा। अब हमें फिर से वहीं जाना है, नॉइस रिमूवल, और यहां पर आ जाएंगे नॉइस रिडक्शन पर। अब उसके बाद आपको कर देना है ओके। ये देखिए, तो इस तरह से हमारा ये देखिए आप बिल्कुल अभी बिल्कुल सिंपल सी एक पट्टी हो गई है, बिल्कुल सीधी सी एक लाइन बन गई। अब इसके बाद अब हम इसे सुनकर देखते हैं कितनी नॉइस अभी बाकी रह गई है तो देखिए काफी हद तक आप लोगों की नॉइस बिल्कुल दब गई है।
इसमें हम दोस्तों इस ऑडियो हेलो दोस्तों,
तो ये हमारा देखिए वेस्ट पार्ट है, इसे मैं फिर से डिलीट कर देता हूं।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Tech Saho.
बस इतना रखते हैं, मैं बाकी को डिलीट कर देता हूं। उसके बाद अब सबसे पहले हमें नॉइस रिडक्शन खत्म करना था, तो नॉइस रिडक्शन हमारा हो चुका है। अब इसके बाद जो ऑप्शन आता है हमारे पास में, अब देखिए आपकी आवाज में अगर थोड़ा पतलापन है और आप बेस चाहते हैं तो आपको यहाँ पे बेस एंड ट्रेबल का एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आपको जाना है सिंपली, ये आपको देखिए देख लीजिए कहाँ मिलेगा, यहाँ पर बेस एंड ट्रेबल पे जाएंगे और जो सेटिंग मैंने रखी हुई है सिंपली आपको यहाँ पर उसे अप्लाई कर देना है, तो आपकी जो वॉइस है हल्की सी थोड़ी भारी हो जाएगी। देखिए
तो मेरा नाम है सुहेल खान और
अब उसके बाद इतना करने के बाद अभी आपको काम खत्म नहीं हुआ है, इसके बाद आपको जाना है इसी ऑप्शन के अंदर दोबारा से और यहां से हम इसके अंदर जाएंगे और यहां से जाने के बाद अपना ग्राफिक EQ खोलेंगे। अब ये ग्राफिक EQ, इसमें ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है आपको, ये मैंने पहले से ही हर वॉइस के लिए सेट करके रखा हुआ है। इस पर आप जैसी सेटिंग है वहां पर वैसी ही सेटिंग सिंपली आपको कर देनी है और करने के बाद ये आपका पूरा क्लियर एंड क्रिस्पी वॉइस हो जाएगी एकदम। देखते हैं, देखिए सुनकर देख लेते हैं प्रीव्यू।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Tech Saho।
तो देखिए दोस्तों कितनी बेहतरीन आवाज हो गई है। इसे आप चाहें तो थोड़ा सा, अगर आपको बेस ज्यादा लग रहा है तो बेस कम भी कर सकते हैं आप। सिंपली क्या करना है, इसे पकड़ के अपना जो प-, माउस का जो पहिया होता है उसको स्क्रॉल करना है और ये आपका नीचे हो जाएगा। ऊपर करना है तो ऊपर, नीचे करना है तो नीचे। इसे थोड़ा सा और नीचे कर लेते हैं और अब सुन के देखते हैं।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल खान।
इतनी काफी है, इसे कर देंगे डन। अभी देखिए आपकी वेव फॉर्म जो है थोड़ी सी चेंज हो गई, पहले देखिए इस तरह से थी और अब जो हो गई है आपकी, अब ये इस तरह से हो गई है, राइट। तो मैंने आपको ये यहाँ से इसलिए करके दिखाया ताकि आपको अगर कभी कोई गलती हो जाए तो आप कर सकते हैं। वैसे कंट्रोल वाई और कंट्रोल जेड से हम ये, ये चीजें किया करते हैं। तो देखिए सुनकर देखते हैं।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Tech Saho।
तो ये हेलो तो दोस्तों इस तरह से हम अपनी आवाज को क्रिस्पी एंड क्लियर कर सकते हैं। तो देख लेते हैं दोस्तों अब इसे सेव कैसे करते हैं। अब इसे सेव करने के लिए यहाँ पर आपको कहीं पर भी क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इसे सेलेक्ट करेंगे, जाएंगे फाइल में। फाइल के अंदर जाने के बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एक्सपोर्ट ऑडियो, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कोई भी अपना नाम देना है। मैंने ऐसी उल्टा सीधा एक नाम लिख लिया है और उसके बाद डेस्कटॉप पर मैं सेव कर रहा हूँ और यहाँ कर देंगे एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट करने के बाद ये डेस्कटॉप पर वीडियो हमारी आ जाएगी। ये देखिए ये रही। अब इसे सुनकर देख लेते हैं।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Tech Saho।
तो दोस्तों देखा आप लोगों ने इस वीडियो के अंदर किस तरह से अपनी ऑडियो को एडिट करते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा जो यूट्यूब वीडियो बनाते हैं। comment सेक्शन में बताइएगा कैसी लगी आप लोगों को वीडियो। अगर आपको सेपरेट एक वीडियो चाहिए audacity के ऊपर तो मैं वो भी बहुत जल्दी लेकर आ जाऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।